Isha को lagegi goli और इसके बाद आएंगे ईशा और ईशान एक दूसरे के करीब, यानी माँ बेटे एक दूसरे के करीब।
Subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums.
Serial Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin आप देख रहे हैं कि, अ, विनायक ने गुंडा भेजा है, विनायक और उस बंदे के साथ मिलके जिससे सवी की शादी होने वाली थी। वहाँ पर वो दोनों मिलकर यहाँ पर एक गुंडा भेजते हैं। दरअसल इन्हें लगता है कि अगर सवी इस शादी से भागी, सवी ने ये सब कुछ जो किया है वो सब कुछ ईशा के बहकावे में किया है, यानी ईशा मैम के कहने पर किया है। ऐसे में ये लोग यहाँ से एक गुंडा भेजते हैं ईशा के लिए जो उसे मार दे, और यहाँ तक कहते हैं कि बीच में जो भी आए उसे भी मार गिरा दो। आप देखेंगे यहाँ बप्पा के पंडाल में जो प्रोमो दिखाया जा रहा है, बप्पा के, बप्पा के पंडाल में बप्पा का आगमन हो रहा है और यहाँ पर ढोल ताशे बाजों के साथ बप्पा को लाया जा रहा है और यहाँ पर वो गुंडा पहुँचता है और गोली चलाता है। हम आपको बता दें ये गोली लगेगी ईशा मैम को और ईशा मैम पहुँच जाएंगी हॉस्पिटल। इस, आ, इंसिडेंट के बाद, इस हादसे के बाद ईशान कहीं ना कहीं ईशा के करीब आ जाएगा और तब जाकर उसे इस बात का पता चलेगा कि आखिर ईशा बचपन में उसे छोड़कर क्यों गई थी।